ए मेरे वतन की लोगों यह एक हिंदी देश भक्ती कविता है जो लतामंगीशकर जी के द्वारा 27 जनुरी 1903 को दिल्ली के रामलीदा मैदान में प्रधान मंत्री जवहल्या नहरू जी की उपस्थिती में भालत जीन की जन्ग में शहीद हुए भालती शैनिकों को शर्धांज स्वर्यू गाया गया था यह कविता कवी प्रधीप जी के द्वारा लिखा गया था ए मेरे वतन के लोगों तुम खूब लगालो नारा ये शुभ दिन है हम जब का लहरा लो ती रंगा प्यारा परमत भूदो सीमा पर वीरों नहें प्राण गवाए जरा याद उन्हें भी कर लो जो लाट के घर ना आये ए मेरे वतन के लोगों जरा आख में पानी भर लो जो जहीद हुए है उनकी जरा याद करो कुरबारी जब देश में थी दीवाली वो खेल रहे थे गोहली जब हम बैठे थे घरों में वो खेल रहे थे गोहली क्या लोग थे वो देवाली क्या लोग थे वो अभी मानी जो जहीद हुए है उनकी जरा याद करो कुरबारी कोई सिख कोई जाट मराथ था कोई गुरखा कोई मदराती सरहद पर मरने वाला हर वीर था भारत वासी जो खुन गिरा परवत पर हर खुन था हिंदुस्तानी जो जहीद हुए है उनकी जरा याद करो कुरबारी थी खुन से लथ पथ काया फिर भी बंदुक उठा के दस दस को एक ने मारा फिर गिर गए होश गवा के जब अरत समय आया तो कह गए के अब मरते हैं खुस रहना देश के प्यारों अब हम तो सफर करते हैं थे धन्य जवान वो अपने थे धन्य वो उनके जवानी जो शहीद हुए है उनकी जरा याद करो कुरबारी जए हिंद जए हिंद किसे ना जए हिंद जए हिंद जए हिंद जए हिंद